गुद मॉर्निंग स्टुडंस अंदर फर्स बच्चों हम लोग को एर बलून रोकना है यहाँ पे टीन दिया हुआ है तो हम लोग को करना है एनी वन कोई भी एक और यह तुम लोग आप लोग को मैं बोक दूंगी बात में यहाँ पे जो है वो चिपका के अंदर लगा देना बरबर यहाँ पे वाला आवल वाला से पे तो यहाँ पे आवल का दिया हुआ है वो यहाँ पे जिपकाना पड़ेगा बरबर यहाँ पे राउन का दिया है तो राउन करना है यहाँ पे स्क्वेर का दिया है तो स्क्वेर का दिया है तो स्क्वेर करना है यह एर बलून ड्र बहुत बड़ा नहीं थोड़ा आठा कुल सेमी कुल देखो यह रहा मैंने बना दिया यहां पे हलका कुल गोल करने के बाद यहां से खीचना है देखो इनीचे से मैंने खीचा है उसको खीचा है देखो बरबर इतना करने के बाद बलून के सेप में लाना है अब इतना मैंने बना दिया बचो बाकी की जितनी भी लाइन है न उतनी रफ कर देनी है पहली बार बना ओगे तो थोड़ा इधर उदर होगा पन बाद बाकी की लाइन रफ करनी है बचो वर्तून से राउंडर से या फि ना बनाने के बाद नीचे की बास्केट बनानी है, बास्केट बनाने के लिए स्क्वेर जैसा बनाना पड़ेगा, पहले ऐसा, रेक्टेंगल से, फिर यहां पे ऐसी लाइन खीतनी पड़ेगी, वी की तरह यहां पे वी आना चाहिए, बन गया हमारा रेक्टेंगल, एक जोइ अभी मैं आपको बटाती हूँ ए आधा बना दिया फिर क्या करना बचो यहां बीचो बीच हल के हाथ से आउल से प्ले लेना है ऐसा देखो ए जैसा मैंने बनाया वैसा इतना द्रौ करने के बाद फिर यहां पे आघ जलती ऐसा बटाना है और यहां बन गया हमारा और अच्छी तरह हो गया यहां की लाइनिंग को यहां पे टर्च करना है अभी यहां पे कोई भी डिजाइन बना सकते हो अपने मर्जी की और को भी कलर कर सकते हो बच्छो अपने मर्जी से कलर करना है पर हाँ भूलना नहीं यहां पर क्लाउट्स दो करना है आगे पीछे थोड़ा क्लाउट्स दो करोगे क्योंकि हवा में उठा है तो हम लोग को क्लाउट्स बनाना जरूर है परबर और यहां पर थोड़ी आग लगानी जरूर है यहां पर ऐसे यहां पर एक बॉक्स में थोड़ी आए एर एर के साथ फायर होगा तो वो हिल्टा है इधर उडर परबर ऐसे और इतना ड्रॉकन है अभी आप ऐसा नहीं बनाना चाहो और तो भी बना सकते हो इसके अंदर कोई भी सीमबोल ब개ना हो नाम लिखो क्योंकि बलून वाले अपन अपना नाम लिखते हैं आपका नाम लिखो या कोई कंपने का नाम तो भी चलेगा यह ना बच्स अभी नेक्स वीडियो आदर में कलर बता हूंगी आपको कंप्लित करना Stay home, stay safe